तो इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनप के बाद मिलेगी मेरे इस चैनल पर जिसका नाम है एबी रॉक्स डीम 11 टीम तो इसका लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन वॉक्स में डाल दूगा कि बाद में आपको ढूंडने में प्रॉब्लम ना आए तो एक पर फिर कह रहा ह प्रिवियस टीटन भी आईशाल हमारा बहुत जबरतस जाने वाल है ऐसा लग रहा है भी शुरू है बड़ देखते हैं क्या होता है गाईज तो चलते हैं आगे बात करूँ अगर मैं इस मैच की तो वर्ल्सबग वॉमेंस वोर्सिस चैल्सी वॉमें के बीज जो मैच होने इसके अंदर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि सिंगल कंबिनेशन टीम मत बनाना पिछले मैच के अंदर जिन्हों ने वॉल्सबग के साथ जिन्हों ने टीम बनाई थी वो बुरी तरीके से शायद हार गए थे क्योंकि क्या था कि पिछले मैच के अंदर चैल्सी ट पिपिंग बहुत ज्यादा तगडी है बात करूँ डिफेंडर की तो यहां से लूँगा एमरिक्सन को चैल्सी की गाई एमरिक्सन यहां से आपको जबर्दस प्लेयर मिल दिया इसने पिछले मैच में वॉल्सबग के खिलाफ 66 पासिस कमलीट किये तो 90 मिनट से पूरा खिल प्रोच की बात करूँ तो देखो अगर गोल तो कोई भी कर सकता लेकिन यह होते हैं अनेक्सपेक्टेड कोल क्योंकि डिफेंडर पे मैं वरोसा नहीं करता जादा तो एफ रोच को मैं इस पी लिए अपनी टीम में ले रहा हूँ क्योंकि इसकी सेलेक्शन बहुत ही कम है औ चैल्सी की एक बुमेन जिसका नाम है फ्रेंकेस का कीरभी तो यह प्लेयर के मैक्सिमम बहुत गोल्स है अपनी इस लीग में क्योंकि लेफ्ट एंड साइड मिट फिल्डिंग में इकलोती एक खतरनाक प्लेयर है वो यही है क्योंकि काफी लोग ना इसकी जगा ट्राइ करे के बाद अगर यह किसी की जगा सब्चीडूट आती है तो गोल वगरा करती है लेकिन जब यह खुद इस चार्टर फाइम में होती है तो ज्यादा इसके इंदर पावर मैंने नहीं देखी पर फिर भी मैं इसको इसलिए ट्राइ कर रहो कि एसिस्ट कर सकती है यह आज के मैच में ट्राइ किया था 66 मिनिट खेले थी क्योंकि अगर यह वुमेंस में यह होता है कि अगर कोई प्लेयर ना चल रही हो तो उसको निकालकर यह सब्चीडूट गाइस बहुत ही जल्द भेज देते हैं तो आगे से बात करूँ उस चेट फॉवर्ट की तो पी हाडर को य मैच में थोड़ी तगडीरी थी और S-Hard की बात करों यह मेरी वाइस कैपटन थी सब्सक्राइब जो है और मिट फिल्ड पलस प्लस टेट फॉवर्ट इंग स्ट्रॉंग जो है वह है चैल्सी टीम की तो उल्टा कंबिनेशन है जो मिलता हूं अगली वीडियो में बाइ